Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। तो आज हम बनाएंगे मलाई से, घर की मलाई से हम घी कैसे निकालते हैं। इसका प्रोसेस बहुत ही सिंपल है और ये जो घर का घी निकला हुआ होता है इसे आप पराठे के साथ, रोटी के साथ इसे खा सकते हैं। तो इसे हम बनाना देखते हैं, इसे हमने कैसे बनाना है। एक हमें बड़ा बर्तन लेना है और ये मलाई को हमने इस बर्तन में डालना है। विदाउट हैंड ब्लेंडर और विदाउट हम मिक्सर के बिना हम घी निकालेंगे और हाथ से ही हम इसको फेंटेंगे मलाई को। और इस प्रोसेस में हमें 10 से 15 मिनट लगती है और मलाई हमारी ठंडी होनी चाहिए तो बहुत अच्छे से घी निकलता है। थोड़ा सा हाथ में इससे पेन हो सकता है तो आप 10 सेकंड और 15 सेकंड रुक रुक के इसे आप हाथ की हेल्प से और इस तरह से आप निकाल सकते हैं। देखिए ये इस तरह से गाढ़ा होने लगेगा, एक तरफ ये आ, मक्खन आने लगेगा और जितना अच्छे से फिटा हुआ होगा ये उतनी अच्छे से आपकी ये घी निकलेगा। तो थोड़ा हाथ में पेन हो सकता है लेकिन इस प्रोसेस को करने में मज़ा भी आता है और आप इंजॉय भी करेंगे इस प्रोसेस को करने में। और जो ये घी निकलता है तो ये बहुत ही अच्छा निकलता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें, तब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो इस तरह से करते हुए देखिए एक तरफ ये मक्खन निकल आया है। इसे हम मक्खन को अच्छे से प्रेस कर लेंगे। जो भी इसका लिक्विड होगा, जो ये बटर मिल्क है, ये एक तरफ साइड हो जाएगा और इसे हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे। अच्छे से प्रेस करते हुए हम इसका जो बटर मिल्क है वो एक साइड हो जाएगा और जिस बर्तन में हमें बनाना है उसमें हम इसको डाल लेंगे। और ये जो बटर मिल्क बनाए इससे आप कढ़ी भी बना सकते हैं, आप इसे छाछ पकौड़ी बना सकते हैं। तो ये देखिए सारा मक्खन जो होता है इसे हमने कढ़ाई में डाल लिया है और गैस की फ्लेम हमारी अभी हाई है। और इसमें हम ऐड कर देंगे, एक लौंग डाल देंगे और हम इसमें थोड़ा सा पिंच हम नमक डाल देंगे। और लौंग और नमक हम इसमें इसलिए डाल, इससे घी में खुशबू बहुत अच्छी आती है। और जो हम गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और लो गैस लो फ्लेम पे ही हम इसे घी को मेल्ट होने देंगे। और इसे मेल्ट होने में और घी निकलने में आधा घंटा लग जाता है क्योंकि हम इसे लो हीट पे इसे हम घी को मेल्ट करते हैं और घी हमारा बहुत अच्छे से निकल कर आता है। 10 दिन की मलाई से हमारा 1 किलो घी आराम से निकल जाता है और डिपेंड करता है कि आपके घर दूध कैसा आता है। अगर मलाई बहुत अच्छे से निकलती है, मोटी मलाई आती है तो आपका घी 1 किलो से ज़्यादा निकलेगा।
और घर का घी तो सभी जानते हैं कि बहुत अच्छा होता है, बाहर के घी इतना अच्छा नहीं होता हमारी हेल्थ के लिए। और ये जो हम घी निकलना हमारा शुरू हो गया है, देखेंगे आप कितना अच्छा कलर है इसका। और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप रोटी के साथ, पराठे के साथ या सब्ज़ी में डालकर आप खाएं, या आप एवरी डे मॉर्निंग में अगर एक चम्मच घी खाते हैं तो आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है, आपका हेयर फॉल भी नहीं होता और आपकी स्किन ग्लो करती है। आधे घंटे बाद हमने गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और घी को हमने ठंडा कर लिया है। इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे हम अच्छे से छान लेंगे। और घी हमारा देखेंगे आप कितना अच्छे कलर है इसका और कितने अच्छे से निकल कर आया है। और ये जो हमारा मावा बच गया है जिसका हमने घी निकाला था, इसे आप देखेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में कि मैंने इस मावे के साथ क्या किया। इसके साथ मैंने मिठाई बनाई है, तो आप मेरी नेक्स्ट वीडियो देखिएगा। और घी इसको अच्छे से प्रेस करते हुए सारा घी हम निकाल लेंगे। हमारा एक किलो घी निकल गया है और घी बहुत बढ़िया निकला है। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।